Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. आज से हम कुछ जो है कि क्वेश्चंस के माध्यम से पढ़ेंगे, ठीक है। आपका चैप्टर फर्स्ट मैं कंप्लीट करा चुका हूँ। B.Ed 2nd Year Kanpur University को टारगेट करते हुए पेपर फर्स्ट जो आपका है उसमें फर्स्ट चैप्टर वैदिक कालीन कंप्लीट हो गया है। कुछ आ, हम लोगों ने आयोग पढ़ लिए हैं और एडम रिपोर्ट भी पढ़ ली है। हम आज चैप्टर सेकंड का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे सामने, जस्ट वन प्लीज, जो कि 2011, 2005, 2009 में भी पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन को हम पढ़ेंगे। बौद्ध काल में, बुद्धिस्ट पीरियड में ये क्वेश्चंस, इस चैप्टर, ये चैप्टर है आपका, इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आज हम इस क्वेश्चन के माध्यम से इसको, इस क्वेश्चन को पढ़ेंगे इस पीडीएफ के माध्यम से। देखिए, क्वेश्चन कह रहा है कि बौद्धकालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए और आधुनिक शिक्षा में बौद्ध शिक्षा प्रणाली के मुख्य योगदान का उल्लेख कीजिए। या फिर क्वेश्चन दो बार इस प्रकार से भी पूछा गया है, बौद्ध शिक्षा की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए। देखिए, अब इस क्वेश्चन को हम पढ़ते हैं। देखिए, बौद्धकालीन शिक्षा के दो स्तर प्रमुख थे, एक तो प्राथमिक स्तर था और दूसरा उच्च स्तर था। प्राथमिक स्तर की बात करें तो जातक कथाओं से प्राप्त जानकारी के अनुसार बौद्ध काल की प्राथमिक शिक्षा सांसारिक शिक्षा के रूप में दी जाती थी। फर्स्ट लेवल की बात करें तो वहाँ पे जातक कथाओं से जो प्राप्त जानकारी है उसके अनुसार बौद्ध काल की जो प्राथमिक शिक्षा थी वह सांसारिक शिक्षा के रूप में दी जाती थी। इस संबंध में फाहियान ने भी सामान्य अथवा प्राथमिक शिक्षा की चर्चा अपने ग्रंथों में की है। किसने? फाहियान ने की है, ठीक है। सेकंड है उच्च स्तर। देखिए, इस संबंध में प्रोफेसर अल्ते, अल्तेकर ने कहा है कि मठों ने अपनी उच्च शिक्षा की योग्यता से जहां अध्ययन करने के लिए चीन, कोरिया, तिब्बत, जावा जैसे दूर देशों के छात्रों को आकर्षित किया है, वहीं भारत की अंतर्राष्ट्रीय स्थिति को भी ऊंचा उठा दिया है, ठीक है। बौद्धकालीन शिक्षा की कुछ प्रमुख विशेषताएं अब हम जानते हैं। बौद्धकालीन शिक्षा की प्रमुख विशेषताएं इस प्रकार हैं। पहली तो है शिक्षा प्राप्त करने की योग्यता। देखिए, इस युग में शिक्षा प्राप्त करने के लिए चांडालों को छोड़कर सभी वर्गों को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था। जो बौद्धकालीन शिक्षा थी इसमें जो चांडाल वर्ग था उसको छोड़ करके सभी वर्गों को, सभी वर्गों को शिक्षा प्राप्त करने का अधिकार था। अस्वस्थ हो, रोगी हो, असम्माननीय विकलांग या दंडित लोगों को शिक्षा का पात्र नहीं समझा जाता था। जो व्यक्ति स्वस्थ नहीं है, जो रोगी है, जिसका कहीं कोई सम्मान नहीं है, विकलांग है, ऐसे लोगों को शिक्षा के लिए पात्र नहीं समझा जाता था, शिक्षा के योग्य नहीं समझा जाता था। शिक्षा प्रारंभ करने की आयु आठ वर्ष होती थी। आठ वर्ष के बाद आप शिक्षा प्रारंभ कर सकते हैं और बारह वर्ष की आयु तक विद्यार्थी ऋण की अवस्था में रहता था और बीस वर्ष की आयु के बाद वह भिक्षु बन सकता था, भिक्षा मांग सकता था। यह बौद्धकालीन शिक्षा की पहली विशेषता हमारे सामने है। अब हम दूसरी विशेषता पढ़ेंगे, पब्जा संस्कार। पब्जा संस्कार पे मैंने एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसमें डिटेल में बताया हुआ है पब्जा संस्कार। आप चाहें तो वहां से पब्जा संस्कार पढ़ सकते हैं। देखिए, मुझे लगता है जो मैं नोट्स पढ़ाता हूँ उससे बेटर तरीका ये है, इससे आपके क्वेश्चंस भी क्लियर होंगे, उनका आंसर भी क्लियर होगा और आप बेहतर पढ़ पाएंगे। ठीक है, आज से मैं मोस्टली यही क्लासेस आपको प्रोवाइड कराऊंगा। वीडियो के लास्ट में आप जरूर बता करके जाएं कि तरीका सही है। पब्जा संस्कार बौद्ध मठों एवं विहारों में सभी जाति के बालकों को शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रवेश दिया जाता था, किंतु जो अस्वस्थ होता था, विकलांग होता था, नपुंसक होता था, डाकू होता था या राज्य द्वारा दंडित होता था और राज्य कर्मचारियों का प्रवेश नहीं दिया जाता था। जो पब्जा संस्कार है इस पे की बात करें तो पहली बात तो बौद्ध जो मठ होते थे या विहार होते थे उनमें सभी जाति के बालकों को शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रवेश दिया जाता था, लेकिन आप किसी भी जाति के हों, किसी भी समुदाय के हों, आपको शिक्षा लेने का हक है, लेकिन अगर आप अस्वस्थ हैं, विकलांग हैं, नपुंसक हैं, डाकू हैं तो आपको प्रवेश नहीं मिलेगा। प्राथमिक शिक्षा में प्रवेश की आयु कितने वर्ष थी? छह वर्ष थी। प्रवेश के समय बालकों का पब्जा संस्कार होता था। पब्जा होता क्या है? देखिए, पब्जा का अर्थ है बाहर जाना, क्योंकि उस समय बच्चे शिक्षा के लिए परिवार छोड़ करके मठों अथवा विहारों में जाते थे। प्रवेश के समय होने वाले इस संस्कार को पब्जा संस्कार कहा जाता था। क्या होता था कि उस समय भाई जो है बच्चे, ऐसा नहीं है कि सुबह गए स्कूल फिर घर आ गए, जी नहीं, वो उनके अपना घर परिवार समाज छोड़ करके दूर जाना होता था, मठों में जा करके रहना पड़ता था, है ना। तो उस समय प्रवेश के समय जो संस्कार होता था वह पब्जा संस्कार होता था। ठीक है, बौद्ध ग्रंथ महावग्ग में इस संस्कार का विस्तार से वर्णन किया जाए। छात्र अपने सिर के बाल मुड़वाता था। पब्जा संस्कार का मतलब है उसमें पब्जा संस्कार में क्या होता था, बाल, बच्चा अपने बाल मुड़वाता था, पीले वस्त्र पहनता था, मठ के भिक्षुओं के चरणों में अपना माथा टेकता था, जो भी मठ के भिक्षु होते थे उनके चरणों में माथा टेकता था और फिर पालथी मार करके बैठ जाता था। उसके बाद वह तीन बार उच्चारित करता था। क्या बोलता था? बुद्धम शरणम गच्छामि, धम्मम शरणम गच्छामि, संघम शरणम गच्छामि। ठीक है, फिर क्या होता था, इतना बोलने के बाद, इस उच्चारण के बाद उसे दस नियमों का पालन करना पड़ता था। पहली बात, जीव की हत्या नहीं करेंगे, अशुद्ध आचरण न करना, असत्य भाषण यानी कि झूठ नहीं बोलना है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। वर्जित समय यानी कि सूर्य अस्त होने के उपरांत भोजन नहीं करना है, मादक वस्तुओं का प्रयोग नहीं करना है, किसी की निंदा नहीं करनी है, श्रृंगार की वस्तुओं का प्रयोग नहीं करना है, श्रृंगार नहीं करना है, जो है जो लड़कियां होती थी उनको मतलब वही क्रीम पाउडर नहीं पोतना है, लाली लिपस्टिक नहीं लगानी है, है ना, नृत्य एवं संगीत इत्यादि से अब तो भैया कॉलेज जाते हैं तो लड़के तो मुर्गा जैसे बाल कटवा लेंगे, लड़कियां तो पता नहीं पाए तो पूरा पूरा फेयर लवली पोत लें, तो सबका अपना अलग अलग होता है भैया। चलो, बिना दिए किसी दूसरे की वस्तु को ग्रहण नहीं करेंगे, जब तक कोई हाथ उठा के ना दे दे तब तक हम किसी की वस्तु को ग्रहण नहीं करेंगे। ठीक है, सोना चांदी हीरा इत्यादि कीमती वस्तुएं दान में हम नहीं लेंगे, जो भी आटा चावल थोड़ा बहुत होता है वो ले लेंगे। यह विशेषताएं थी इसकी। ठीक है, क्या था ये, उच्चारण के बाद ये दस नियम उनको पालन करने होते थे। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे। अब जो ये नियम थे, नियमों के पालन की शपथ लेने के उपरांत बालक को मठ और विहार में प्रवेश दे दिया जाता था और अब उसे श्रमण अथवा सामनेर कहा जाता था। क्या कहा जाता था? श्रमण अथवा सामनेर। थर्ड नंबर पॉइंट है उपसंपदा काल। देखिए, 20 वर्ष की आयु के पश्चात छात्र को उपसंपदा ग्रहण करनी पड़ती थी। इस समय 10 भिक्षुओं की उपस्थिति आवश्यक मानी जाती थी। 20 वर्ष की आयु के बाद छात्र को क्या होता था कि उपसंपदा ग्रहण करनी पड़ती थी। इस समय क्या होता कि 10 भिक्षु वहां पे उपस्थित हों तभी उपसंपदा काल कंप्लीट होगा। अध्ययन समय क्या था? 12 वर्ष का पब्जा, 10 वर्ष का उपसंपदा समय, इस प्रकार कुल मिलाकर के 22 वर्ष का अध्ययन समय सीमा होती थी। कितने वर्ष की? 22 वर्ष की। छात्र कर्तव्य, छात्र गुरुओं की सेवा करते थे, भिक्षा मांगते थे, 3 बार भोजन करते थे, 3 ही वस्त्र पहनते थे, शुद्ध स्नान करते थे और अनुशासन में रहते थे। यह छात्र का कर्तव्य था। ठीक है, स्त्री शिक्षा देखिए, इस काल में स्त्रियों का स्थान पुरुषों की तुलना में नीचे होता था। आजकल तो स्त्रियां इतना ऊपर हो गई हैं जिनका कोई जवाब नहीं। ठीक भी है, बराबर का हक है सबको। पहले स्त्रियां संघ में वर्जित थी, है ना, पहले संघ में वर्जित थी, और अब तो संघ में ही चलती हैं। संघ अलग है और संघ अलग है। संघ का मतलब है साथ, है ना। हम्म, पहले संघ में अलग थी, अब तो संघ में रहती हैं। बाद में जब संघ में उन्हें प्रवेश मिला तभी उनकी शिक्षा आदि की प्रगति हुई, है ना। ऐसे घर बैठे कहाँ शिक्षा की प्रगति हो सकती थी। फिर देखिए व्यावसायिक शिक्षा। बुद्ध काल में लेखन, गणना, रूपम, कृषि, वाणिज्य, कुटीर उद्योग, पशुपालन, इष्ट ज्ञान, इंद्रजाल, मृतों को जीवित करने का मंत्र, पशुओं की बोलियों का ज्ञान, धनुर्विद्या, भविष्य कथन, इंद्रिय संबंधी क्रियाओं का वशीकरण, शारीरिक संकट, औषधि विज्ञान आदि विषय पाठ्यक्रम में थे। क्या क्या था? व्यावसायिक शिक्षा। व्यवसाय आप कैसे कर सकते थे, व्यावसायिक शिक्षा दी जाती थी। जैसे गणना, रूपम, कृषि, वाणिज्य हो गया, कुटीर उद्योग की हो गई, पशुपालन की शिक्षा हो गई, इष्ट ज्ञान, इंद्रजाल की शिक्षा हो गई, मृतकों को जीवित करने का मंत्र भी सिखाया जाता था, पशुओं की बोलियों का ज्ञान भी होना क्या था, व्यावसायिक शिक्षा थी, धनुष विद्या थी, भविष्य का भविष्य कैसे बताएं, है ना, वशीकरण है, शारीरिक संकट है, औषधियों का ज्ञान, इससे क्या था, व्यावसायिक शिक्षा थी। इससे व्यक्ति अपना व्यवसाय करके रोजी रोटी का क्या है, रोजी रोटी कमा सकता है। आधुनिक शिक्षा में बौद्ध शिक्षा प्रणाली के मुख्य योगदान क्या है, देखिए जानते हैं। क्लास में थोड़ा इंटरेस्ट लेकर के पढ़ेंगे तो मजा आएगा। आधुनिक शिक्षा में बौद्ध शिक्षा प्रणाली के मुख्य योगदान है। पहली, हमारी वर्तमान शिक्षा प्रणाली की नींव वैदिक कालीन शिक्षा से मानी जाती है। कहाँ से? वैदिक कालीन से। किंतु बौद्धकालीन शिक्षा की आधुनिक शिक्षा प्रणाली में सर्वाधिक समानता पाई जाती है। लेकिन जो बौद्धकालीन शिक्षा की जो आधुनिक शिक्षा प्रणाली है उसमें अब ज़्यादा समानता है। आधुनिक शिक्षा में बौद्धकालीन शिक्षा प्रणाली के प्रभाव को इस प्रकार देख सकते हैं। पहली बात तो है शिक्षा पर केंद्रीय नियंत्रण, यानी कि आधुनिक शिक्षा शासन केंद्रीय नियंत्रण में है, ठीक है। और इस व्यवस्था का सूत्रपात बौद्धकालीन शिक्षा में हुआ था। जब शिक्षा बौद्ध संघों के नियंत्रण में दी जाती थी, आज की तरह बौद्धकालीन शिक्षा को राज्य का संरक्षण प्राप्त था और प्रारंभिक स्तर पर निःशुल्क शिक्षा दी जाती थी और उच्च शिक्षा में शुल्क की व्यवस्था आज आधुनिक शिक्षा में भी शुल्क की ऐसी ही व्यवस्था है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। शिक्षा का विभिन्न स्तरों पर विभाजन था। शिक्षा का विभिन्न स्तरों पर विभाजन था। कैसे? वैदिक शिक्षा दो स्तरों यानी प्राथमिक और उच्च स्तर पर विभाजित थी, लेकिन जो बौद्धकालीन शिक्षा वो तीन स्तरों पर, प्राथमिक, उच्च और भिक्षु शिक्षा में विभाजित थी। और इसी मनोवैज्ञानिक आधार पर साइकोलॉजी फैक्ट के बेस पे आधुनिक शिक्षा को भी पूर्व प्राथमिक, प्राथमिक और माध्यमिक और उच्च स्तरों में विभाजित किया गया है। ये क्या सिमिलरिटीज हैं।
समय के अनुकूल शिक्षा के उद्देश्य। बौद्धकालीन शिक्षा की तरह आधुनिक शिक्षा में भी कला कौशल व्यवसायों की शिक्षा पर अधिक ध्यान दिया जाता है, जो कि बेरोजगारी दूर करने के लिए अति आवश्यक हो जाती है। ठीक है, फिर है विशिष्ट एवं विस्तृत पाठ्यचर्या। बौद्धकालीन शिक्षा में पाठ्यक्रम को अत्यंत बारीकी से विभाजित किया गया, जिससे उसमें इस विशिष्टीकरण और विस्तृत स्वरूप प्राप्त हुआ। आधुनिक शिक्षा में तो भी इसी प्रकार के विशिष्ट विशिष्ट और विस्तृत पाठ्यक्रम को अपनाया गया है। ठीक है my dear friends, हमारा आज का जो क्लास है वो कंप्लीट होता है। देखिए यह था, यह हमारा चैप्टर सेकंड है, इसका मैंने आज सिर्फ एक क्वेश्चन करवाया है और आप क्लास अब जो है कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि क्लास कैसी रही। ठीक है, और अब मोस्टली क्लासेस आपको ऐसी ही मिलेंगी, तो कमेंट जरूर कीजिए, अपनी राय दीजिए। और प्यारे दोस्तों, अगर आपने मुझे इस चैनल पर अभी तक फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। एसपी सर व्लॉग्स के नाम से आप जब लिखेंगे यूट्यूब पर तो हमारा चैनल आ जाएगा और लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में है। ठीक है, thank you. Comment किए बिना आप ना जाएं।